दोस्तों, इस video में आपको बताने वाला हूं कि mparivahan application के थ्रू आप अपना Driving License या फिर आप सभी लोग अपनी व्हीकल की RC को ऑनलाइन कैसे Download कर सकते हो। mparivahan में जो भी document आप सुरक्षित रखते हो वो भी ओरिजिनल तरीके से सारे document वैलिड होते हैं, जिसमें कि अगर आप एक ही परिवार के कई सारे सदस्य हो और सेम व्हीकल को चलाते हो तो इसमें document शेयर करने का भी ऑप्शन मिलता है, जिसमें कि आप RC को या फिर Driving License को किसी के साथ में शेयर कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आप सभी को mparivahan जो एप्लीकेशन है ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे मिल जाएगी। नेक्स्ट जेन mparivahan, इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम आप ओपन करोगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जिसमें कि आप यहां पर देखोगे कि इसमें डिजिटल वर्चुअल RC और Driving License आप जनरेट करके अपने पास में सुरक्षित करके रख सकते हो। तो यहां पर आप सभी को इस एप्लीकेशन में आने के बाद में सबसे पहले तो यहां पर सर्विसेज को एक्सेस करने के लिए हमें एक अकाउंट की जरूरत होगी। हमारे सामने साइन इन का ऑप्शन आ चुका है, जिसमें कि फर्स्ट टाइम यहां पर हमें एक अकाउंट क्रिएट करना होगा, जिसके लिए क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। और यहां पर हम जिस भी स्टेट से हैं, सबसे पहले तो इस लिस्ट में से हमें अपनी स्टेट का जो नेम है वो सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर हमें अपना जो फुल नेम है जो कि हमारे RC पे प्रिंटेड है या फिर Driving License पे प्रिंटेड है वो यहाँ पर हमें फिल कर देना है। Then यहाँ पर हमें अपना जो मोबाइल नंबर है फिल कर देना है। और सिक्योरिटी पिन यहाँ पर जो बोला जा रहा है ये सिक्स डिजिट का आप अपने मर्जी का खुद से ही चूज कर सकते हैं। यहाँ पर हमें मर्जी का पिन चूज कर लेना है और यहाँ पर ईमेल आईडी को फिल कर देना है। Then यहाँ पर हमें सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही हमारे मोबाइल फोन पर एक ओटीपी आएगा जो कि यहाँ पर आप फिल करेंगे और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो इतना करते ही आप यहाँ पर देखेंगे कि हमारा अकाउंट क्रिएट होने के साथ ही में हम इस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। इस एप्लीकेशन में जो भी हमें सर्विसेज दी गई हैं उनको हम एक्सेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप अगर इस एप्लीकेशन में देखोगे कि यहाँ पर डिटेल को फेच करने का भी ऑप्शन दिया गया है, जिसमें कि कोई भी व्हीकल ऑन the way अगर किसी भी व्हीकल की डिटेल आपको चेक करना है तो यहाँ पर उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है फिल करके आप सर्च करके उसकी डिटेल चेक कर सकते हो, Driving License चेक कर सकते हो या फिर इंश्योरेंस या फिर पीयूसी सर्टिफिकेट को आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हो। इसी के साथ में इस एप्लीकेशन में नीचे की तरफ देखोगे तो यहाँ पर माई वर्चुअल RC या फिर माई वर्चुअल DL का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पर आपका जो व्हीकल है उसकी जो RC है उसको आप यहाँ पर Download करके रख सकते हो। तो सिंपल अगर हम RC को Download करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो व्हीकल नंबर यहाँ पर हमें फिल करने की जरूरत होगी और इसी के साथ में वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर चेचिस नंबर भी आप सभी से मांगा जाता है जो कि आपके RC पर प्रिंटेड होगी। फाइव डिजिट यहाँ पर लास्ट के आप सभी को फिल करने हैं। इसी तरीके से इंजन नंबर भी लास्ट के फाइव डिजिट यहाँ पर आपको फिल करने होंगे। ये सारी डिटेल आपको RC पर प्रिंटेड मिल जाएगी। ये करने के बाद में आपको यहाँ पर ऐड माई व्हीकल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके फोन पर एक ओटीपी रिसीव होगा जिसे आप यहाँ पर फिल करेंगे। देन आप यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो इतना करते ही आप यहाँ पर देखेंगे कि हमारे जो व्हीकल की डिटेल है यहाँ पर फाउंड हो चुकी है। माई व्हीकल एडेड सक्सेसफुली का ऑप्शन यहाँ पर शो हो चुका है, यानी कि इस एप्लीकेशन में हमारी जो RC है वो Download हो चुकी है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर देखेंगे नीचे की तरफ आपने एक RC जो Download की है वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होना स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर व्यू वर्चुअल RC के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने एक डिजिटल तरीके की वर्चुअल RC जनरेट होकर के आ जाती है, जिसमें कि आप यहाँ पर देखोगे कि क्यूआर कोड भी दिया गया है, जिसके माध्यम से अगर कोई चाहे तो इस RC पर जो भी डिटेल दी गई है उनको वेरीफाई कर सकता है, चेक कर सकता है। इसी के साथ नीचे की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पर आपके RC पर जिस तरीके से सारी डिटेल होती है, आपका नेम, फादर का नाम, chassis number, engine number, maker name, या फिर आप यहाँ पर गाड़ी का जो कलर है यहाँ पर उसकी सारी डिटेल आप यहाँ पर जान सकते हो। और इसी के साथ नीचे की तरफ देखोगे कि इस RC पर कितनी सीटिंग कैपेसिटी है, इंश्योरेंस कब तक वैलिड है और यहाँ पर फिटनेस सर्टिफिकेट भी डिटेल आप यहाँ पर ले सकते हो। पीयूसी सर्टिफिकेट है या नहीं है, कब तक वैलिड है, यहाँ पर ये सारी डिटेल आपको मिल जाएंगी। तो इस तरीके से आप अपनी RC को Download कर सकते हो। अगर आपको Driving License को Download करना है तो यहाँ पर माई वर्चुअल DL के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर अपना DL नंबर फिल करोगे, जो भी नेम है फिल करने के बाद में डेट ऑफ बर्थ फिल करोगे और यहाँ से आप अपने DL को भी फेच कर सकते हो। तो इस तरीके से आपके फोन में DL भी वर्चुअल कॉपी आ जाएगी, जिसे भी आप दिखा करके कहीं पे भी challan की प्रक्रिया से बच सकते हैं। ये जो DL है पूरी तरीके से वैलिड होगा। आप चाहें तो फिजिकल document साथ में कैरी करने की जरूरत नहीं है, आप इसे ही कहीं पर भी कैरी करके जा सकते हैं। पूरी तरीके से वैलिड document होते हैं, जिससे ओरिजिनल document आपके खोने से या फिर फटने से बच जाते हैं। अब यहाँ पर DL को Download करने के अलावा कई सारी और भी सर्विसेज इस एप्लीकेशन में दी गई हैं, जो कि अगर आपको जरूरत पड़े तो इसी एप्लीकेशन के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। तो आशा करता हूं आज का जो video है आप सभी को काफी पसंद आया होगा। video पसंद आया तो उसे लाइक करिएगा, अपने और भी फ्रेंड्स और फैमिली में इस video को शेयर करिएगा। और हाँ, इसी तरीके के और भी इंटरेस्टिंग video देखने के लिए अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।